और नीट पर चर्चा की मांग को लेकर विपक्ष अड़ा हुआ है हाला कि सरकार क्या रही है कि वो चर्चा के लिए तयार है मगर पहले अब इभाशन पर चर्चा होगी इस बात पर विपक्ष लोग सभा से वॉक आउट कर गया राहुल ने नीट पर चर्चा की मांग की थी राहुल गांधी ने कहा कि 7 साल में 70 बार पेपर लिख हो चुका है उन्होंने नीट पर चर्चा की मांग की और विपक्ष ने आज सदन से वॉक आउट कर दिया लोकसभा से वॉक आउट कर दिया विपक्ष ने नीट पर चर्चा की मांग राहूल गाधी ने रखी और कहा कि बीते 7 सालों के अंदर 70 बार पेपर लिख हुआ है देश के अंदर हम चाहते थे कि नीट पर एक दिन का डिसकॉशन हो काफी ज़रूरी मामला है दो करोड युवाओं को नुकसान हुआ है सक्तर बार पिछले साथ साल में पेपर लिख हुए है तो हम चाहते थे कि हम चाहते थे कि एक दिन चर्चा इस पर हो तो अगर आप मौका दे सके हैं लोगसभा को सुचारू तरीके से चलाने के लिए राजनात सिंग निविपक्ष के सामने सुझाव रखा उन्होंने कहा पहले राष्टपती के अभिभाशन पर चर्चा करें और उसके बाद नीट समेट किसी भी मुद्दे पर सरकार चर्चा को तयार है और इसके बाद राष्टपती के अभिभाशन के बाद नीट पर चर्चा के लिए एक दिन का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाए जिस पर स्पीकर ने राष्टपती को प्रस्ताव लाने को कहा और पोरा सरन इस बात से अउगत है कि संसत की करवाई कुछ rules और प्रसीजन्स के आधार पर चलती है रूल्स और प्रसीजन्स के अत्रेक्ट कुछ healthy traditions है संसत की जिसके आधार पर करवाई चलती है और मानता हैं कि है healthy traditions हमारे संसत की एक सब से वड़ी टाकत है जब कभी भी राष्टपती जी के विवासन पर चर्चा होती है तो आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है क्योंकि अपने लंबे संसरी जीवन में जो मैंने देखा है उस आधार्त में कह सकता हूँ कि अन्न किसी विशे पर उस समय चर्चा हुई हो इसलिए मैं अपने सभी सम्मानित विवक्ष के सबस्यों से भी आग्रे करना चाहता हूँ आप जिस भी से पर चर्चा करना चाहते हूँ आप चर्चा करें लेकिन एक बार राष्टपती से संबंदिक जो धन्नेबाद प्रस्ताओ है उसको संसद में पारित करने के बाद ही करें यह मेरा सभी से विनम्मर अन्रोड है संसद के दोनों सदनों में आज माईक का मुद्द उठा कॉंगरेस संसदों ने आरोप लगाया कि लोग सभा में बोलने के दोरान राहुल गांधी का माईक बंद किया गया राजे सभा में जब इस मुद्दे को लेकर विपक्ष ने हंगामा किया, तो इस पर सभापती की ओर से जवाब दिया गया। और कहा कि आपको टेक्नोलोजी समझनी चाहिए।